हाजी नमस्कार गुडीवनिंग कैसें आप लोग सभी कोमल नरेश पूनम शिवा वीर अमीता मोनी नरेंद्र विश्नू रंजीत उत्तम सोनू रवीना प्रशान तमन जिया निलेश पिपिन समर्थ मदन ठाकूर सभी को गुडीवनिंग राम राम जय श्री कृष्णा रादे बसंत पंचमी की आप सभी को शुपकाम नाएं सरस्पति मा सभी को खूब सद बुद्धी दे ज्यान दे विज्यान दे भंडार दे ज्यान का भंडार सब को मिले चालो गूड मॉर्निंग भाई गूड मॉर्निंग एग clear देगी हमने दस का अपना एक टार्गेट सेट किया था दस दिन का टॉपिक का सीकुए नट कीेंट किया था और आज अगले दस दिन का शेडिूल मैं आपको दिखा दूएंग है कि अब हमारा अगला अगले 10 दिन का जो शेडियूल रहना है वो कुछ इस प्रकार कर रहेगा ठीक है तो आज मैं आपको रेलगाड़ी करवा रहा हूं फिर इसके बाद समयकारे करेंगे समयकारे में बारी बारी वाले जो सवाल आते ना अल्टरनेट अगले 10 दिन का आप स्क्रीन शॉट ले फिर प्रतीशत फिर चक्रदी व्याज ठीक है एक मिनिट इसमें कुछ थोड़ी सी दिक्कत आ रही है एक मिट रुकिएगा एक मिट रुकिए थोड़ा समय इसको री स्टार्ट कर रहा हूं आज रेल चलेगी हा और आज हम ट्रें में भी दो ट्रेंद वाले सवाल जो एक दूसरे को पार करती है उस प्रकार के सवाल आज करने वाले हैं तो यह हमारे 10 दिन का schedule रहेगा, ठीक है, समयकारे बारिवारे वाले सवाल, छेत्रमिती, प्रतीशत में मतदान, चुनाओ वाले सवाल, चक्रदी व्याज में किष्ट वाले, त्रिकोंड मिती में लाल बटे कक्का वाले, अनुपात में साजदारी पर आधरी सवाल लेंगे, आईउ में भी अनुपात पर based question लेंगे, geometry में त्रिभू समरूपता है ना, जो similarity है उस पर based, और भिन और बार वाले सवाल हम लेंगे, तो ये 10 topic हम पढ़ने वाले हैं, जो हमने चुने हैं, जो most important है, और system वही रहेगा, जीरो लेवल से, daily notes, PDA, basic to advance, और आप कभी vacation batch start हो रहा है, और ये अपने आप में बहुत ही बहतरीन batch होने वाला है, because of facilities and fees, मात्र 799 रुपे में आपको 11 subject पढ़ाए जाएंगे, previous years के questions करवाए जाएंगे, basic से पढ़ाएंगे, zero level से पढ़ाएंगे, notes देंगे, 15 mock test मिलेगा, है ना, और बहुत सुभिधाएं हैं, जो आपको इसमें मिलेगी, आप live देख सकते हैं, live देखिए, बाद में recorded देखना है, recorded देखिए, सब सुभिधा आपको मिलेगी, मात्र 799 में 26 फरवरी से नया batch start हो रहा है, और नाम हमने रखा इसका अमरित batch, और 26 तारिक से ही मेरा match का एक special batch भी start हो रहा है, अगर आप चाहें तो दोनों को साथ में ज्वाइन कर सकते हो, उस case में फीस मात्र 999 में रहेगी, only triple line, ठीक है, और cable match का batch आपको मेरा ज्वाइन करना है, तो वो भी 26 से चालू हो रहा है, आप railway के साथ लोगे, तो आपको 999 में मिल जाएगा, अलग से match का batch आपको लेना है, तो 499 में मिल तो आज 14 तारिक है, 16 तारिक को, मैं एक जानकारी क्यूंकि आपके मैं continue comments देखते रहता हूँ, और जो आपकी तरफ से चीजे आती है, अभी एक सवाल यह उठ रहा है कि सर, तयारी किस चीज की करे, क्या group D को target बनाए, NTPC को target बनाए, या technical को target बनाए, या सब को कैसे manage करे, तो मैं 16 फरवरी को, सेम अपने समय पे, आपको पता है कि मेरा time तो 8 बजे ही रहेगा, है ना, तो रात 8 बजे हम मिलेंगे, और उसका topic हमने रखाए कि क्या एक साथ सब की तयारी की जा सकती है, और अगर की जा सकती है, तो किन तरीके से आप सब को manage कर सकते हो, क्योंकि सारी vacancies आनी एक के बाद एक है, तो हम ऐसे ही चले कि सारी तयारी एक बार अच्छे से हो जाए, तो परसो दो दिन बाद मैं यह schedule रख रहा हूँ, एक session ला रहा हूँ, कि हम इनका detailed post-mortem करेंगे, कि कि किस तरीके से सभी परिच्छाओं को साथ में लेकर चला जा सकता है, उसकी ह हम बात करेंगे परसो के दिन, ठीक है, आज की glass की PDF मैं आपको टेलिग्राम पे share करूँगा, अब यहाँ पे हम सारी बातें खतम करते हैं, और शुरुवात करते हैं ट्रेन वाले सबाल की, लेकिन पहले थोड़ आसा basic बताओ क्या मैं आप लोग को, पहले थोड़ आसा हम basic स यह basically पूरी तरह से एक time speed और distance, यानि समय दूरी और चाल पर आधरी सवाल इसमें आते हैं, हम जानते हैं, speed is equal to distance upon time, चाल बराबर दूरी बटे समय, लेकिन इस chapter में होता क्या है, कि सारी चीजे जो है, बदल जाती है, जैसे distance है, तो यहाँ पे जो train की लंबाई होगी, उसक distance मानेंगे, यहाँ पे distance का मतलब होगा train की लंबाई, length of train, train की लंबाई को क्या कहा जाएगा मेरे भाई, distance यानि दूरी, तो इस chapter में दूरी का मतलब क्या होगा, train की लंबाई, इस chapter में समय का मतलब क्या होता है, तो यहाँ हमेशा आप किसी चीज को पार करोगे, तो पार क करने में लगा समय क्रॉसिंग टाइम जो है वह यहां पर समय होगा और चाल चाल ही है इस पीड इस पीड ही रहेगी उसमें कोई दिक्कत नहीं है इसके बाद आपको दो चीजे और क्लियर होनी चाहिए और वो क्या है तो वो है सापेक्ष चाल यह आपको पता होना चाहिए इसका बहुत ज्यादा महत्व है इंग्लिश में इसको बोलते हैं रेलेटिव स्पीड है जब दो चीजे एक साथ चलती है दो चीजे अब भाई देखो दो चीजे है या तो वो दोनो समान दिशा में जाएंगी या फिर वो दोनों विपरित दिशा में जाएंगी जब दो चीजे एक साथ चलती है तो उनकी चाल को सापेक्ष चाल कहते हैं एक ही दिशा में जाएंगी तो समान दिशा विपरित दिशा में जाएंगी विपरित दिशा अब यहां पर क्या होता है कि जब दो ट्रेंज चलती है जब दो ट्रेंज चलेंगी तो आप याद रखना या तो उनकी दिशा समान होगी या तो सेम डारेक्शन होगी या फिर उनकी दिशा विपरित होगी उनकी डारेक्शन ओपोजेट होगी ठीक है समान दिशा और विपरित दिशा हम दो ट्रेंज की बात कर रहे हैं तो हम उनकी लंबाई को हमेशा जोडेंगे समान दिशा में चाल हमेशा घटाई जाती है बराबर में पार करने में लगा समय विपरित दिशा में हम हमेशा क्या क से ज़यादा जो सवाल आपको करने है वो इनी से करने है है ना दोट रें होगी ट्रेंद के साथ आदमी होगा दो ट्रेंड जा रही है उसमें से धीमी ट्रेंड में बेठा हुafa आदमी को पार करना है मैं लगभग ट्रेन के 80% सवाल इन दो फॉर्मुले से करवा देता हूं है ना कहीं ना कहीं हम इससे connect करके सवालों को हल कर सकते बस यह आपको पता होना चाहिए ठीक है समान दिशा में एक बात और आपको पता होनी चाहिए कि जब भी चाल किलोमीटर प्रती घंटे में दी हो तो आप 5 बटे 18 का गुणा करते हो जिससे वो क्या बनता है जिससे वो मीटर पर सेकेंड बनता है और इसी प्रकार अगर कभी आपको चाल मीटर पर सेकेंड में दी है और उसको 18 बटे 5 से गुणा करोगे तो बापस किलोमीटर प्रती घंटे में बदलेगा ये दोनों बाते आप ध्यान रखिएगा ठीक है किलोमीटर प्रती घंटे में दिया है पांच बटे 18 से गुणा करिए मीटर पर सेकेंड बनेगा मीटर पर सेकेंड दिया है अठारा बटे 5 से गुणा करिए बापस वो किलोमीटर प्रती घंटे में बदल जाएगा तो एक तो ये चीज कि आपको काफी जुरत इन दोनों से हम सभी प्रकार के प्रश्णों को सॉल कर लेंगे और यह आप याद रखना एल का मतलब है याप लेंथ यानि लंबाई दोनों ट्रेन के लंबाई हमेशा जुड़ेगी बराबर में पार करने में समय हमेशा आएगा बस दिशा को देखकर हम तय करेंगे कि चाल जुड़ेगी या घटेगी और इकाईयों का बहुत ध्यान रखना यूनिट्स का इस चेप्टर में बहुत ध्यान रखना कि क्या चीज किलोमीटर में दी है यूनिट्स मतलब इकाई क्या किलोमीटर में दिया है क्या मीटर में दिया है क्या सेकेंड में दिया है क्या घंट जोर बता दू कि ये चैप्टर जादातर मीटर और सेकेंड में ही चलता है ये चैप्टर मीटर और सेकेंड में ही चलता है तो वो थोड़ा सा आपको इकाईयों पर विशेश ध्यान देना पड़ेगा ओके चलिए दो ट्रेन है उनकी चाल दी हुई है कि एक 250 मीटर लंबी ट्रेन है एक 400 मीटर लंबी ट्रेन है एक की चाल 40 से एक की चाल 30 है और एक ही दिशा में जा रही है यानि समान दिशा में जा रही है तो मुझे बताईए कि समान दिशा का फॉर्मूल अब भी बताया था म दिशा में चाल घटती है बराबर में पार करने में लगा समय अब मैंने आपसे क्या कहा था देखो ये मीटर में है ये मीटर में है ये किलोमेटर प्रदी घंटे में है और ये भी किलोमेटर प्रदी घंटे में है तो भाई दूरी अगर है या लंबाई की काई है तो या तो म में हो या किलोमेटर पर दिगंटे में हो दोनों अगर होंगे तो कैसे चलेगा उसको तो सेम करना पड़ेगा ना है क्लियर है तो अब हम क्या करेंगे हम ऐसा करते हैं एक इस फॉर्मुले की बात कर रहा हूं मैं एक के लंबाई 250 है एक के लंबाई 400 है विपरित समान दिशा है तो चाल घटेगी तो 40 में से 30 घटेगा अगर आपकी परमीशन हो तो मैं डारेक्ट 10 लिख दूँ क्यूंकि S1-S2 40 में से 30 गया 10 पर क्यूंकि यह किलोमेटर पर दिगंटे में है तो मुझे इसको 5 बटे 18 से गुणा करना पड़ेगा मैंने आपसे पहले कहा कि कि अगर कोई चाल किलोमेटर पती घंटे में है उसको 5 बटे 18 से गुणा करिए वो किसमें कनवर्ट होगा मीटर पर सेकेंड में यह ध्यान रखना तो इस से आएगा आपको पार करने में लगने वाला समय बस इसको सॉल्व कर लो यह होगे आपका 650 यह 18 पलट के उपर आ ज ठीक है अब यहां पर इन्होंने एक चीज़ और कहिए आपको पता है कि हमारा प्रेश्ण जो है हमने क्योंकि मीटर पर सेकेंड में कनवर्ट किया है तो जो भी हमारा आंसर आना है वो सेकेंड में आना है ठीक है जो भी हमारा आंसर आएगा वो किसमें आएगा सेकेंड में लेकिन इन्होंने आप से किस में पूचा है इन्होंने आप से पूचा है मिनट में अब आप 30 का ना जाहिए हमने साट का भाग क्यों दिया, आंसर सेकेंड में आएगा, मुझे मिनट पे देना है, इसलिए साट का भाग देना पड़ेगा, ठीक है, अब सॉल कर लो, तो ये कैंसिल हो जाएगा 6 से 3 बार, ये कैंसिल हो जाएगा 6 से 10 बार, 13 का 3 गुना 39, 10 का भाग दोगे तो 3.9, so आंसर इस 3.9 मिनट, सी आपके प्रश्न का आंसर है, 3.9, 3.9 आया आनंद भाई, फिर से मैं बता रहा हूं, हम क्या करेंगे बस आप तो इन दोनों चीजों को फिलाल दिमाग में रखें, मैं सब सवाल लगबग इनी से करा दूंगा दोनों की लंबाई हमेशा जुडेगी, बराबर में पार करने में लगा समय आएगा समान दिशा में चाल घटती है विपरित दिशा में चाल जुडती है बस इतनी इसी चीज आपको याद रख लेनी है है ना, दोनों की लंबाई रख दी, दोनों की चाल समान दिशा है, बोला हुआ है है ना, वे एक ही दिशा में जा रही है, तो चालिस में से तीस घटेगा, दस आएगा क्योंकि दस किलोमेटर प्रती घंटे में है मैंने मीटर पर सेकेंड में बदला तो जो भी आंसर आएगा वो सेकेंड में आएगा, पर वो पूछ रहे हमसे मिनट में, तो हमें साट का और भाग देना पड़ा, सो आखरी में जो आंसर आएगा, वो किसमें आएगा मिनट डन, कौनो दिक्कत परिशानी वेरी गुट, चली आगे, टाइप टू है, सवाल को ढंग से पड़ेंगे समान दिशा का ही सवाल है लेकिन कंडिशन थोड़ी अलग है एकस और वाई दो ट्रेन है जिनकी चाल दी हुई है और एक ही दिशा में चल रही है तो एकस और वाई से, अच्छा एकस और वाई दो अलग अलग बिंदू है इस्थान है तो एक का नाम मैंने एकस रख दिया एक का नाम मैंने वाई रख दिया दो ट्रेन है तो एकस से जो ट्रेन चली उसकी चाल है 32 किलोमेटर प्रतिगंटे और जो वाई से चल रही है उसकी चाल है 26 किलोमेटर प्रतिगंटे और एक ही दिशा में जा रही है, मतलब इधर से वाली ट्रेन भी इधर जा रही है, ये वाली ट्रेन भी इधर जा रही है, तो दोनों के बीच में दूरी है 42 किलो मीटर, और वे य से किसी बिंदू Z पर मिलती है, तो Z से Y की दूरी कितनी है, तो दोनों ट्रेन इधर जा रही ह तो दिख्ती बात है कि इनकी मुलाकात यहां कहीं पर हुई है ना यहां से यहां कहीं पर मुलाकात हुई और इस बिंदू का नाम Z है तो आप से पूछा है कि य से लेकर Z तक की दूरी ग्यात करें अब यह सवाल पड़ो के आपको लगेगा यार यह तो बड़ा कठिन सवाल दे दिया लेकिन अभी जब हम solve करेंगे तो easy बनेगा और logic समझने की कोशिश करेंगे तो और easy बनेगा देखिए आप एक बात समझे मैंने क्या कहा जब इस दो चीज समान दिशा में जा रही है तो अगर दोनों की लंबाई नई दी हुई है तो हम दोनों का actual में सापेक्ष् Пон tobacco चाहिए होता है अंतर इस सापेक्ष चाहर में हमें चाहिए होता है difference of distance है ना तो और नीचे आ जाएगा समान दिशा है तो सापेक्ष चाल इससे मुझे क्या पता चलेगा कि दोनों कितनी दूर मुलाकात करेंगी देखो होगा क्या ये ट्रेन यहां से निकली ये ट्रेन यहां से निकली दोनों जा रही है जो ट्रेन पीछे है उसकी चाल जादा है जो आगे उसकी चाल कम है यानि एक ना एक समय ऐसा जरूर आएगा कि पीछे वाली ट्रेन जो है आगे वाली ट्रेन को पार कर जाएगी तो भई ये यहां पहुची और ये यहां पहुची तो दोनों की जेड बिंदू पे मुलाकाथ हो गई अगर पीछे वाली ट्रेन स्लो होती तो यह जीवन में ना मिल पाए पर पीछे वाली ट्रेन फास्ट है आगे वाली स्लो है तो यह मिला तो लेगी भाई, कब मिलाईगी नहीं पता, वो ही अमें पता लगाना है, तो देखो कि दोनों की बीच में कितने किलोमेटर का फर्क है 42 का समान दिशा में चाल घटेगी तो 32 में से आपने 26 घटा दिया तो कितना आ गया 6 तो 6 से मैंने भाग दिया यानी 7 घंटे बाद इनकी मुलाकात हो जाएगी या 7 घंटे बाद पीछे वाली ट्रेन आगे वाली ट्रेन को प साथ घंटे लगा इसको यहां से यहां तक पहुचने में 7 घंटे लगे तो आप से पूछाए कि भाईया तुम तो यह वाली दूरी बता दू है ना तो इस ट्रेन को यहां तक जाने में 26 की चाल से 7 घंटे लगे 26 की चाल से 7 घंटे लगे तो 7 इंटू 6 42 14 और 4 अठारा तो यहां से यहां तक की दूरी कितनी है 182 किलोमेटर 182 किलोमेटर C आपका अंसर बताओ कोई तकलीफ है भाई आया अनंद और मैं चाहता हूँ कि आप रटो नहीं लॉजिक समझो तो मज़ा है क्योंकि सवालों का अंत है नहीं आपको पता है मैं इसमें सवाल कितने भी आ सकते कहीं से भी आ सकते लॉजिक्स अगर हमारे अच्छे है कैसा भी सवाल आएगा बनेगा तो लॉजिकल मजबूत होई है सोचिए और पूछिए कि ऐसा क्यूं तो मज़ा है समझने में जब दो चीजें चलती है उनका अंतर लेते है शाप एक चचाल लेते हैं इससे पता चलता है कितने घंटे बाद उनकी मुलाता होगी साथ घंटे बाद यहां से आतक साथ घंटे की दूरी 26 की चाल से साथ घंटे में कितना हो जाएगा 182 182 चलिए 46 किलोमेटर पर आर और 36 किलोमेटर पर आर की गती से समान लंबाई की दो ट्रे ने समानांतर रेखाओं पर एक ही दिशा में यात्रा कर रही है देखो सबसे पहले ट्रेन वाले चेप्टर में दिशा पकड़ना जरूरी है एक ही दिशा तो आपके एंटिने खड़े हो जाने चाहिए कि समान दिशा का सवाल है अब समान दिशा है तेज ट्रेन धीमी ट्रेन को 36 सेकेंड में पार करती है प्रत्य ट्रेन की लंबाई बताईए समान दिशा में L1, L2, S1, S2 बराबर में समय ठीक है इन्होंने क्या कहा, समान लंबाई की दोनों ट्रेन है, है ना, दोनों ट्रेन की length सेम है, यानि इसकी length अगर x है, तो इसकी length भी क्या है, x है, ठीक है, चाल का अंतर लेंगे, 46 में से 36 गया, तो यह आ गया भाईया 10, into 5, 18, बराबर में पार करने में लगा समय, which is 36 seconds, इस पूरे को उठाके में यहां ले जाओ, है ना, तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा 2x, यह हो जाएगा आपका 50, यह आजाएगा 18, यह आजाएगा 36, 18 से cancel हुआ, दो बार, दो से यह cancel हो गया, दो बार, तो x की value 50, यानि प्रत्य ट्रेन की जो लंबाई है, वो कितनी ह होगी, 50 होगी, 50 होगी, very good, ठीक है, समझ आ गया सभी को, दोनों की लंबाई समान दी हुई थी, SSE GD का पिछला सवाल भी था और ये वाला सवाल भी SSE GD का है, 65 किलोमेटर पती घंटे की यात्रा करने वाली एक ट्रेन, 10 बजे बॉम्बे से निकलती है, 75 की गती से उसी दिशा में यात्रा करने वाली ट्रेन, दोपर 12 बजे बंब से कितनी दूर मिलेगी, देखो हुआ क्या, ये बॉम्बे है, दोनों ट्रेन निकल यही से रही है, दोनों ट्रेन निकल बॉम्बे से रही है, पर एक ट्रेन 10 बजे निकली, और अगली ट्रेन 12 बजे निकली, जो ट्रेन 10 बजे निकली, उसकी चाल है 65 किलोमेटर पर आर, औ तो आप से काये कि बंबई से कितनी दूर इनकी मुलाकात होगी, तो पहले तो हमें यह पता लगाना पड़ेगा कि बंबई से कितनी दूर के लिए, कितना समय तक यह चलेगी, है ना, आप सोच कर देखिए, देखो, फिर से सवाल समानदिशा का है, क्योंकि दोनों ही ट्रेन डॉनों गूबे से निकल रही है इक 10 बज़े निकली एक 12 बज़े निकली तो दोनों बॉम्बे से तो समान दिशा का कुशन है अगर ट्रेन के लंबाई नहीं दी हुई है दोनों के बीच का अंतर तो दिया रहेगा ऐसे केस में आप अंतर भी ले सकते हो कि दोनों के बीच का अंतर कितना है, नीचे लेंगे समान दिशा है यानि ये बराबर में आएगा, इससे हमें मिलेगा कि उन्हें कितना समय लगेगा पार करने में, अब मुझे एक बात बताओ, देखो ध्यान से समझना, एक ट्रेन दस बजे निकली, एक बारा बजे निकली, त तब बारा बजे एक ट्रेन यहां से निकली, है न, भई ये वाली ट्रेन तो दो घंटे आगे है न, ये तो पहले ही आगे निकल गई है, तो अगर पहली वाली ट्रेन की चाल 65 है, तो वो तो आल्रेडी दो घंटे आगे चल रही है, एक घंटे में पैसट, तो दो घंटे मे 130 किलोमीटर तो 10 वजे वाली ट्रेन 12 वजे यहां है और 12 वजे अब एक ट्रेन यहां निकलेगी यानि 2 घंटे का समय बीद गया है 10 वजे वाली ट्रेन 12 वजे कहां होगी तो 1 घंटे में 65 तो 2 घंटे में 135 पैसट का दुगना तो देखिए दोनों ट्रेन में अब 130 किलोमीटर का अंतर है और क्योंकि यह किलोमीटर में है तो यह भी किलोमीटर और घंटे में होगा कोई दिक्कत नहीं है नीचे S1 माइनस S2 दोनों का अंतर लेलो तो दोनों का अंतर कितना है 10 यानि दोनों ट्रेन एक दूसरे को कितने घंटे बाद पार करेगी तो आंसर आएगा तेरा घंटे बाद लेकिन आप से समय नहीं पूछा है हाया ना आप से ये पूछा है कि बताओ कितनी दूर मिलेगी ठीक है तो आप ये बताईए कि बंबई से कितनी दूर देखो ये वाली ट्रेन तो यहां पहुच गई बंबई वाली ट्रेन अब निकल रही है तो बंबई से कितनी दूर इनकी मुलाकात होगी तो बंबई से कितनी दूर तो बंबई पे जो ट्रेन अभी खड़ी है उसकी चाल है पिचत्तर तो पिचत्तर की चाल से 975 किलोमिटर दूर इनकी मुलाकात होगी यानि एक दूसरे को पार करेंगी क्लियर फेरी गुट ठीक है भई आप से कहेंगे कि इस ट्रेन से कितनी दूर तो 65 का गुणा कर देते बॉम्बे से कितनी दूर क्योंकि बॉम्बे वाली ट्रेन तो अब निकल रही है न तो ये 75 की चाल से 13 घंटे तक चलेगी तो 13 घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगी तो 975 की दूरी तय कर लेगी ठीक है वेरी गुट चलिए क्वेश्चन नमबर फाइव संपर्क क्रांती देखो कभी भी जब दो ट्रेन अलग-अलग समय पर चले न तो पहले उनके बीच का अंतर identify करो कि यार एक ट्रेन तो आगे निकल गई वो कितनी आगे है यह पता लगाना सबसे जरूरी है पस समान दिशा होगी ही तभी तो एक दूसरे को पार करेंगी साप एक शिचाल का भाग दीजिए समय पता चल जाएगा अंतर निकालना most important है कोई बोल रहा है कि 130 किलो मिटर तो पहले ही चल गई तो 130 तो यह चली ना वहीं बॉंबे वाली ट्रेन तो यहीं खड़ी है और बहुत 13 घंटे बाद यहां पहुचेगी तो इस 975 के अंदर 130 पहले से शामिल है और 130 से हमें फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि यह तो इन दोनों का अंतर था और हमने तो यहां से ही नाप दिया ना कि यहां तक की दूरी कितनी है तो 130 तो उसके अंदर आ रहा है उससे कोई दिक्कत नहीं है हाजी संपर्क क्रांती 14 बचकर 30 मिनट पर 75 की रफ्तार से दिल्ली से चैन्ने निकली जबकि राजधानी उसी दिन 16 तीस पर 90 से दिल्ली से चैन्ने के लिए रवान हुई अच्छा ये भी दिल्ली से चैन्ने के लिए ही निकली दिल्ली से कितनी दूर दोनों ट्रेन यह भाइ एक ट्रेज चौदा बज़कर 30 मिनली अगली ट्रेज लोग तीस मिनलन पर मिस्ली से ही है लंहाई मैं चाहता हो कि आप लोग इसका आंसर मेng एकदम सेम क्वेश्चन कोई अंतर नहीं है पिछले सवाल और इस सवाल में करिए गुड़ 900 आंसर देने वाले बहुत बहुत बधाईगे पात रहे 900 बिल्कुल करेक्ट आंसर है और ये रेलवे गुरूप डी का सन 2022 का आया हुआ सवाल है फेरी गुड बही चौदा तीस यानि दोपेर का ढ़ाई और साम का साड़े चार यानि ये वाली ट्रेन जो है जब ये निकलेगी तब तक दो घंटे चल चुकी होगी और इसकी चाल कितनी है 75 है ना तो ये दो घंटे इससे आगे है दो घंटे पहले निकली 75 की चाल से 75 का डबल मतलब ये ट्रेन यहाँ पहुच गई तब ये चलेगी है ना क्योंकि ये तो ढ़ाई बज़े निकल गई तो जब ये ट्रेन यहाँ पहुची तब ये ट्रेन निकलने का विचार कर रही है यानि दोनों में 150 km का अंतर है तो दोनों में 150 km का अंतर है दिशा समान है सापेक चाल लेंगे अंतर लेंगे 90 में से अगर 75 घटाएंगे तो मैं डारेक्ट 15 लिख दूँ तो इससे आ जाएगा 10 घंटे यानि 10 घंटे बाद उनकी मुलाकात होगी क्योंकि दिल्ली से पूछा है तो ये वाली ट्रेन बाद में निकली तो दिल्ली से कितनी दूर मिलेगी तो दिल्ली से जब आखरी ट्रेन निकली उसकी चाल क्या है 90 तो 90 का गुणा कर दीजिए दिल्ली से 900 km दूर इनकी मुलाकात होगी ये आपका बिल्कुल सही आंसर है 900 km फ्रॉम देली डन चलिए टाइब नंबर फोर जब दो ट्रेने विपरित दिशा में हो हमने जो पिछले 5 सवाल करे हैं ये समान दिशा वाले थे अब हम आ रहे हैं विपरित दिशा पे और विपरित दिशा के बारे में मैं फिर बता दूँ कि विपरित दिशा में चाल हमेशा जुड़ती है विपरित दिशा में स्पीड हमेशा प्लस होती है ये ध्यान रखना अजय मिश्रा कहे रहे हैं सर मैं अभी ट्रेन में हूँ घर जा रहा हूं और ट्रेन का ही टॉपिक पढ़ रहा हूं बहुत बड़िया है तुम्हें ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा जितने लोग इस समय देख रहे हैं उसमें सबस्यादा समझ में आएगा हमारे अजय मिश्रा भाई को क्योंकि ट्रेन में बैटकर ही ट्रेन च जर्द नहीं है चलो हो गया दो ट्रेन है विपरित दिशा है चाल है सब तो दिया है देखो ऊपर वाले का दिया हुआ सब कुछ है दोनों की लंबाई दी है दोनों की चाल दी है तो और क्या चाहिए समय बता दो तो एक की लंबाई कितनी है 125 एक की लंबाई कितनी है 375 अब ये मीटर में है देखो अब जैसे ये दोनों मीटर में है और ये किलो मीटर प्रती घंटे में है तो अब यहाँ पे होगा तो यह आएगा 81 एक की चाल है 63 अब ये किलो मीटर प्रती घंटे में है तो इसको मुझे मीटर पर सेकेंड में बदलना पड़ेगा क्योंकि इसको मिटर पर सेकेंड में बदलना पड़ेगा इसलिए पांच बटे अठारा का गुणा करना पड़ेगा है ना चलो तो यह हो गया 3 4 5 इसको जोड़ा तो कितना आया भाइया 5 स्वाया यह 18 उपर आ जाएगा, 5 नीचे रह जाएगा, 3 और 1 हो जाएगा, 4, 8 और 6 हो जाएगा, 14, तो 5 से कैंसील होगा यह 100 बार, 18 से कैंसील होगा 8 बार, 8 से कैंसील होगा साड़े बारा बार, तो after साड़े बारा घंटे, they will cross each other, sorry, घंटे बोल रहा हूं, second, after 12.5 seconds, they will cross each other, मीटर पर सेकेंड आ गया ना, तो आंसर आपका सेकेंड में आएगा, so after 12.5, साड़े बारा मिनट सेकेंड के बाद, एक दूसरे को पार करेंगे, very good, very easy, done, कौनों दिक्कत, अगला सवाल, बहुत अच्छी बात है बाई, समान लंबाई की दो ट्रेन है, उनकी चाल दी है, विप्रिद दिशा दी है, बारा सेकेंड में पार कर जाती है, हर ट्रेन की लंबाई बताईए देखो दोनों ट्रेन की लंबाई कैसी है सेम है एक S1 है एक S2 है बराबर में टाइम है तो एक की चाल है लंबाई एक से दूसरे की भी एक से 90 और 54 तो 90 और 54 कितना हो जाएगा 50 54 हो जाएगा चलो विपरित दिशा है तो यह दोनों जोड लेंगे है और इसको गुणा कर लेंगे ताकि मीटर पर सेकेंड में आ जाए और इधर आ जाएगा पारण करने में लगा समय विच इस 12 seconds है ना तो ये कितना हो जाएगा ये हो जाएगा two x ये क्या हो जाएगा भाई एक काम करो ना इसको पूरे को उठा के उधर ही ले जाओ तो बारा तो अपनी जगा है ही इसको भी ले आओ तो नो और पांच चाउदा यानि 144 और पांच 18 ठीक है काटा पीटी 18 से से cancel कर दो आट बार दो से cancel कर दो छे बार च्छे-ाट 48 48 का पाच गुना 240 तो प्रतेग train की जो लंबाई है डाट is 240 240 we अ करे Liter अ कि दोनों की length same थी दोनों की लंबाई बराबर थी ऐसा ़ल dauसाका गया है आपसे ठीक है चले आगे नेक्स देखिए 110, 90, 2 ट्रेन, विप्रित दिशा, 5.4 सेकेंड में पार किया एक की लंबाई 130, दूसरी की लंबाई क्या है, वेरी गुड, देखो एक ट्रेन की लंबाई 130 है, दूसरे की नहीं पता एक की चाल 110 है, एक की चाल 90 है, और फिर 130 मीटर में है, ये किलो मीटर में है, विप्रित दिशा में चाल जुड़ेगी, एक दूसरे को पार करा है, तो मीटर पर सेकेंड में बदलना पड़ेगा, और कितने सेकेंड में पार करा है, 5.4 तो मुझे नहीं लगता है कि इसमें मेरी कोई ज़ुरत है आप आराम से इसका अंसर निकाल सकते हो तो जल्दी से निकालो देखते कौन सबसे पहले करेक्ट आंसर देता है हाँ ठीक है ओके आर्मी की क्लास ठीक है चालू कराते हैं आप विनर्स डिफेंस एकेडमी को सब्सक्राइब कर लो आर्मी की हम क्लास लगवा देते हैं उसपे चलो देखते हैं क्या आएगा ये तो हो जाएगा आपका 130 और एक ट्रेन की लंबाई नहीं पता ये हो गया आपका 200 पांच अठारा और चववन बटे दस इसको मैंने लिख दिया चववन बटे दस बस इसको सॉल कर लो है ना तो जीरो से जीरो गया अठारा से कैंसिल हो गया तीन बार पांच का तीन गुना पंदरा पंदरा का दुगना हो गया तीन सो तो यह आ गया 130 प्लस एक्स और इधर आगया आपका तीन सो में से अगर एक एक सो तीस है तो दूसरी ट्रेन की लंबाई एक सो सत्तर होगी 170 इस दा आंसर 170 बिलकुल सही जवाब हो जाएगा आपका ठीक चलिए टाइप नंबर फाइब है क्वेश्चन का लंबाई दी है एक दूसरे की और 162 एक सो आट दोनों की बीच की दूरी 300 यह ट्रेन कितने समय में पार करेगी ओके मेंस का बहुत बढ़ियां सवाल है भाई टीर 2 का मतलब क्या होता है मेंस तो SSC CGL मेंस का सवाल है लेकिन मैं करके बताऊंगा तो आप बोलो के सर इतना आसान सवाल मेंस में क्यों पूछते होंगे यह लोग ठीक है चलो बता दूँ तेखो आप एक काम करो आप पहले इससे समझो कि एक ट्रेन यह खड़ी है ठीक है दूसरी ट्रेन यह खड़ी है और दोनों के बीच में कुछ रखा है या डिस्टेंस है एक की लंबाई 450 है एक की लंबाई 300 है और दोनों ट्रेन के बीच की दूरी भी कितनी है 300 है तो यहाँ पे टोटल डिस्टेंस क्या मानी जाएगी टोटल डिस्टेंस यहां से यहां तक मानी जाएगी उनके बीच की जो दूरी है वो भी लेना है बस इतना सही काम है तो देखो 300, 300, 600, 450 यानी टोटल डूरी आ गई 1050 एक दूसरे की ओर आ रही है देखो एक दूसरे का मतलब होता है एक दूसरे की तरफ यानी विपरित दिशा एक इधर से और एक इधर से विपरित दिशा विप्रित दिशा में चाल जुड़ेगी तो एक की चाल है 162 एक की चाल है 108 और किलोमेटर प्रदी घंटे को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर लेते हैं बस इससे सीधा अंसर की प्राप्ति आपको हो जाएगी 1050 आ गया यह 18 पलेट के ऊपर जाएगा पांच आपका नीचे रह जाएगा यह दोनों जुड़ेंगे तो आट दो दस छे और एक साथ दो एक तीन तो यह आजाएगा आपका 370 स्वारी 270 ठीके ना यह 270 आ गया बस खतम काम सॉल्व कर लो तो देखो जीरो से जीरो गया 27 के पहाड़े में यह फिर एक काम करो पांच से इसको उड़ाओ तो यह आगया 21 नो दुनी 18 नो तिया 27 तीन इन्टू 7 और 7 का दुगना कितना आगया 14 तो दोनों एक दूसरे को 14 सेकेंड में पार कर जाएगी आंसर है उनके बीच का जो गया पे वो भी जोड लेना है बस इतना सा काम था बागी कुछ नया नहीं था 14 सेकेंड इस दर आइट आंसर ठीक है बहुत जादा आसान टॉपिक है कभी इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चली अगला देखिए एक ट्रेन स्टेशन ए से स्टेशन बी की और 200 किलोमेटर पतिगंटे की गति से चली 45 मिट बाद स्टेशन बी से ए की और 35 की गति से दूसरी ट्रेन चली दोनों की बीच की दूरी 855 है दोनों ट्रेन की ए से कितनी दूरी पर मिलेगी देखिए यह सवाल हमने अभी थोड़े देर पहले किया था उसी को थोड़ा अलग भाशा में आपको दिया जा रहा है ये station A है, ये station B है, दोनों के बीच की दूरी कितनी है, दोनों के बीच में दूरी है 855 km, ठीक है, A से जो चलती है, इधर वाली train जो चल रही है, वो 200 km प्रतिगंटे की गती से भाग रही है, और जो उधर से छूटी है, 45 मिनिट बाद, इधर से जो train निकली है, ये 35 km और दोनों के बीच की दूरी 855 है, एक दूसरे को A से कितनी दूरी पर मिलेगी, सवाल क्लियर है सभी को, अब हमने यहाँ पे सवालों में क्या सीखा है, कि हमें यह देखना है, हाँ, हमें यहाँ पे यह देखना है, कि जब आपकी दूसरी train निकलती, तब तक 45 मिट बाद वो निकली, है ना, तो 45 मिनट तक यह तो चलेगी ना, तो 240 है, 45 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी, मिनट को गंटें बदलने के लिए 60, 15 तिया, 15 इंटू 4, यानि जब वो train निकलेगी, तब तक इसको आराम कहा है, यह तो यहाँ गई, 150 किलोमेटर की दूरी इसने तय कर है ना, आप पड़ो ध्यान से, 45 मिनट बाद वो train निकलती है, तब तक वो तो चलेगी ना, वो किसी रस्ता देखेगी, वो तो चलेगी, ठीक है, तो अब यह बताओ, कि 855 दोनों की दूरी थी, 150 दूरी कम हो चुकी है, तो यह 5 आ गया, 5 में से 5 गया, 8 में से 7 गया, यानि अब दोनों की बीच की दूरी कितनी बची है, अब दोनों की बीच की दूरी 705 बची है, है ना, और सापेक्ष चाल तभी लगाओगे, जब दोनों चीजे चले, एक चल रही, एक रुकी है, क्या करोगे, तो अब दोनों की बीच में 705 की दूरी है, और अब दोनों मूवि और पांस तिया पंदरा यह एक्जेक्ट कटेगा तीन बार यानि भाईया तीन गंटे बाद इनकी मुलाकात हो जाएगी तीन गंटे बाद यहां कहीं पर यह मिलेंगे पर सवाल है यह से कितनी दूर यह से कितनी दूर तो देखो तीन गंटे यह और 45 मिड़ वो पहले चली थ और 150 पहले ही चल चुकी है तो टोटल कितनी दूर 750 भई मैं यह पता लगा लू ना कि इस बिंदू से ओर कितना तो यहां से तीन गंटे बाद मुलाकात होगी तीन गंटे बाद एक दूसरे को काटेंगी पार करेंगी तो तीन गंटे में यह वाली ट्रेंट 200 की स्पीट से 600 चल जाएगी 150 चल चुकी है तो ए से कितनी दूर मिलेंगे ए से मिलेंगे 750 किलोमेटर दूर 750 इस दर राइट आंसर ठीक है अमन धाकूर का सवाल है कि सर 5 बटे 18 ही क्यों लेते हैं बता देते हैं आपको अमन ठीक है देखो 5 बटे 18 का कंसेप्ट कहां से आया आप सवाल पड़ो जिन से बन रहा है पड़ो जिनको पता है इधर मत देखो जिनको नहीं पता है वो देखो कि किलोमेटर प्रदी घंटे में 5 बटे 18 का गुड़ा करने पे मीटर पर सेकेंड क्यों आता है बई आपके पास चाल है एक किलोमेटर में एक घंटे कि एक घंटे में एक किलोमेटर वो चल रही है अब मुझे इसको बदलना है मीटर में और इसको मुझे बदलना है तो 1 किलो मिटर में कितने मीटर होते हैं 1000 एक गंटे में 60 मिनट हर मिनट में 60 सेकेंड ठीक है तो एक किलो मिटर में 1000 मिटर और एक गंटे में 60-60-36 सेकेंड दो जीरो से दो जीरो गए तो यह 10 आ गया नीचे 36 आ गया दो से कट गया पाच बार दो से कट गया अठारा बार तो एसे आता है पांच बटे अठारा सवाल नंबर 11 ठीक है चलिए दो स्टेशन है S1 और S2 नाम दे देते हैं इनका है ना इसका नाम दे दिया हमने S1 इसका नाम दे दिया आपने S2 इनके बीच की दूरी कितनी है तो इनके बीच की दूरी है 195 किलोमेटर एक ट्रेन स्टेशन S1 से 4 बज़े निकलती है इधर से ट्रेन निकलती है 4 बज़े और उसकी चाल है 65 इधर से ट्रेन निकलती है 5 बज़े और इसकी चाल है 35 दोनों ट्रेन कितने बजे मिलेंगी देखो पहले तो दोनों को सेम टाइम पे लाओ एक चार बजे निकली एक पांच बजे निकली तो भाई ये चार बजे निकली तो मान लो ये यहां पहुँच गई क्योंकि इसकी चाल ही 65 है यानि इसने 65 किलोमेटर की दूरी तै कर ली 195 में से 65 गया 195 में से 65 गया तो बचा कितना 130 यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी है 130 क्योंकि टोटल दूरी कितनी थी 195 अब 195, 130 इनके बीच की दूरी बची है ये पाच बज़े यहाँ पहुझ गई ये भी अब चलने को तयार है विपरित दिशा है चाल जुड़ेगी तो विपरित दिशा में चाल जुड़ो 65 और 35 कितना हो जाएगा 100 क्योंकि ये भी किलोमीटर है तो ये किलोमीटर परार चलेगा एक दशमलो तीन घंटे बाद इनकी मुलाकात होगी अब बहुत लोग यहाँ पे गलती करेंगे मैं बिना आपके कमेंट देखे ही अनुमान लगा चुका था कि आप आंसर देंगे बी ठीक है आंसर क्या देंगे आप बी अधिकतर लोग और जो बी आंसर दे रहे हैं आपको थंडे पानी से इसी समय रात में नहाने की बहुत जुरत है ठीक है क्यों भाई एक दशमलो तीन घंटे का मतलब किसने कहा कि एक घंटे 30 मिनिट होता है है ना एक दशमलो इस हिसाफ से तो अगर तुम्हें एक दशमलो आट कहा जाए तो क्या तुम्हें एक घंटे 80 मिनिट कर दोगे उसको है ना क्या एक दशमलों नौ कहा जाए तो तुम एक गंटे 90 मिनिट कर दोगे बिल्कुल नहीं है ना एक दशमलों पांच घंटे का मतलब होता है डेड़ घंटा ठीक है अगर यह सवाल ऐसा होता ना अगर यह ऐसा होता तो इसका मतलब 30 है यह फिलाल दशमलों है यह घड़ी नहीं है यह दशमलों है तो देखो आप इसको ऐसे समझो कि यह आप इसको ऐसे कर लो कि भाई 13 बटे 10 है या फिर इसको ऐसे कर लो कि 1 और 3 बटे 10 है दशमलों 3 को क्या मैं 3 बटे 10 लिख सकता हूं 3 बटे 10 और इसको मिनट में कनवर्ट करो इसलिए किस से गुणा करो 60 से जीरो से जीरो कटेगा तो ये वास्तों में एक घंटे 18 मिनिट है छेती 18 हो गया मोए मोए कोई आनंद मंगल में कमी तो नहीं है ये एक दशमलो तीन घंटे है एक घंटे 30 मिनिट नहीं है इसको मिनट में बदलना पड़ेगा तो एक घंटे 18 मिनिट ठीक चलिए अगला इसलिए आज हमने सुबह सुबह आज जब मैं एप्लिकेशन पर सुबह क्लास ले रहा था तो मैंने सबसे पहले आज की क्लास की शुरुवात ही यह करी कि आज वसंत पंचमी है सरस्वती मा का दिन है वो सब को सदबुद्धी दे यही हमारी वस उनसे प्रार्थना है कि हमारे इन नन्ने मुने बालक और बालिकाओं को सदबुद्धी दे नहा ले ना पाप दुल जाएंगे तुम्हारे चलो टाइप चेंज हो गया है 142 की आत्रा करतुए रेलगाडी 38 पर विपरित दिशा आधी लंबाई वाली दूसरी चाल 6 सेकेंड में यह एक रेलवे प्लेटपॉर यह अपने आप में ना दो सवाल है एक तीर से दो दो निशाने आपे मारे जा रहे हैं तो आपको पहले केबल यहां तक सॉल्व करना है आगे पढ़ना भी मत पहले इतना सॉल्व करो सारी जानकरी जुटाओ फिर उसके आगे बढ़ो ठीक है देखो 142 किलोमीटर पर यात्रा करते हुए एक रेलगाडी 38 की विपरित दिशा से इसकी आधी लंबाई की जैसे हम मानें कि भीया एक ट्रेन की लंबाई अगर 2x है तो दूसरी इसकी आधी होगी अगर एक दो है तो एक उसकी आधी होगी तो एक को 2x मान लिया इस पांच बटे 18 और दोनों ने एक दूसरे को कितने समय में पार करा है तो 6 सेकेंड में पार किया है क्लियर इतनी बात ठीक है तो 2x और x कितना हो जाएगा ये आपका 3x हो जाएगा 142 और 38 को जोड़ोगे 4,3,7 और 8 यानि हो जाएगा 180 ये हो जाएगा 5 बटे 18 ये हो तो 300 आजाएगा यानि x की value कितनी आजाएगी x की value 100 ठीक है इसका मतलब एक train की लंबाई 200 है और एक train की लंबाई कितनी है तो 100 है ठीक है भाई यदि यहाँ एक railway platform को भी 45 सेकेंड में पार कर जाए कोन वो पहली वाली ही train है यहाँ पे कोन की किसकी बात चल रही है वही train जि इसकी लंबाई 200 है और उसकी चाल 42 किलोमेटर पती घंटे जनरली ऐसे केस में जो पहली train है उसी की क्योंकि उसी train ने अपनी आधी लंबाई वाली train को पार करी और अब वही train platform को पार करेगी तो यहाँ से आपका दूसरा सवाल शुरू होता है कि यही train यानि यह 200 मिटर लं कितनी 142 और platform की चाल तो होगी नहीं अब मत बुलना platform भी दोड़ेगा क्या और दोनों एक दूसरे को कितने सेकेंड में पार करती है 45 इसको हल करने से मुझे platform की लंबाई पता चलेगी तो मैं इसको उठा के उधर ले जा रहा हूं जगाद की थोड़ी सी कमी है तो यह 45 आ 9 दूनी 18 फिर 2 से यह कैंसिल हो जाएगा 71 बार है ना फिर यह हो जाएगा 5 और 5 25 तो 25 एकम 25 और 175 में आप दो जोड़ोगे तो 117 और यह जो 200 है उधर जाके माइनस हो जाएगा तो आपके पास जो platform है इसकी लंबाई आ जाएगी 1575 प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है 1575 1575 अब बोलो है ठीक है एसे यह दो सवाल थे यही वाली ट्रेन ने अपने से आदी लंबाई की ट्रेन को पार कर और यही ट्रेन एक प्लेटफॉर्म को पार किया प्लेटफॉर्म के लाएं था हमें पता नहीं 45 सेकेंड में पार किया लब 40 के 145 बटे 18 1575 मैस फाउंडेशन हिंद इंगलिश दोनों मीडियम में होता है आपको लेंग्वेज का इश्यू नहीं आएगा उसमें ओके क्लैरिटी होनी चाहिए भाई सवाल कैसा भी हो क्लैरिटी से चलोगे आप कभी गलती भी नहीं करोगे इस दो रेल गाडिया है 40 और 32 से विप्रिद्धिशा तेज वाली घती धीमी वाली ट्रेन में बैठे व्यक्ति को 15 सेकेड देखो अब हम इस मोड पे आ गएं कि एक ट्रेन के अंदर बैठे हुए व्यक्ति को दूसरी ट्रेन पार कर रही है फिलाल इतना समय नहीं है कि मैं आपको पूरा डिटेल बताऊं इसका आप फिलाल बस इतना याद रखो कभी भी आप इसमें ये मत देखो कि फास्ट ट्रेन में बैठी है कि स्लो ट्रेन में व्यक्ति बैठा है हमेशा याद रखें जिस ट्रेन के अंदर व्यक्ति बैठा होता है जिसके अंदर आदमी बैठा है उस ट्रेन की लंबाई हमेशा जीरो ली जाती है क्योंकि हम उस ट्रेन को पार करी नहीं रहे हम तो उस आदमी को पार कर रहे हैं और आदमी की कोई लंबाई होती नहीं जिस ट्रेन में आदमी बैठेगा, उसकी लंबाई हमेशा 0 लेंगे, दिया हो तो ठीक, ना दिया हो तो भी ठीक, उसकी जरूरत ही नहीं है, यह हमेशा ध्यान रखना, तो देखिए, सबसे पहले दिशा पकड़िए, विपरित दिशा है, विपरित दिशा मतलब L1, L2, S1, S2 बराबर में टाइम, ठीक है, अब आप समझना, भई, एक ट्रेन फास्ट है, एक ट्रेन स्लो है, आदमी किस में बैठा है, धीमी चलने वाली ट्रेन में बैठा है, यानि स्लो ट्रेन की लंबाई हम क्या लेंगे, 0, तो हमें पता क्या करना है, फास्ट, तो फास्ट ट्रेन क को एलवन ले लेता हूं और एलटू को मैं क्या ले लूँगा जीरो तो जीरो को लिखने की जरुरत नहीं है विपरित दिशा में चाल जुड़ेगी तो 40 और 32 चालिस और 32 को डारेक्ट बहत्तर लिख देता हूं पांच बटे अठारा और बराबर में पार करने में लगा समय यानी पंद्रा तो इसको उठा के उधर ले गए 32, 5 और 18 इससे आपको डारेक्ट आंसर की प्राप्ती हो जाएगी 18 से कैंसिल हुआ 4 बार 20 और 15 तीन सो तो जो फास्ट ट्रेन है उसकी लंबाई क्या होगी 300 और स्लो ट्रेन का अगर आपसे पूछते तो उसका आंसर बताया ही नहीं जा सकता उसका आंसर आप के नौट भी डिटर्मीन होता तहीं नहीं किया जा सकता है बहुत सिंपल लॉजिक है जिस ट्रेन में आदमी बैटे उसकी लंबाई 0 तो जब वो ट्रेन को ही हम 0 मान रहे तो एल्टू कुछ रहे गई नहीं तो जो आंसर आएगा वो फास्ट ट्रेन का ही आएगा वो तेज चलो अगला है कि ये भी एक बड़ा ही प्यारा सवाल है पढ़े इसको बड़े ही प्रेम से हाँ ठोश के खंबे की लंबाई नहीं उचाही ओती है खंबे को कैसे पार करोगे प्लेटफॉर्म के लंबाई होगी पुल की लंबाई होगी जुढेगा साम्बाय की लंबाई को पढ़ाता हूं बेसिक से तो पहले दिन की क्लास में तो बहुत गुदगदा देता हूं बच्चों को मैं बहुत तरह तरह के उधारनों की बात करते हैं चलती ट्रेन के सामने अगर आदमी आ जाए तो कई बहुत चीज़े हैं आज एप्लिकेशन पैसी मजाक मजाक में प्रॉफिट और लॉस में डिसकाउंट आया था है ना आप मैंसे कई लोग होंगे जो मैस फांडेशन में पढ़ते होंगे तो हमने आज डिसकाउंट को भोध गहराई से समझाता की कैसे हिंदूस्तान का आदमी और डिसकाउंट का संबंध है फिर हमारी माताएं और बहने आती हैं फिर तो फोल के रख देते हैं डिसकाउंट जैसी चीज़ को तो मजा है इसी चीज का मजा है रेल्वे का ओफलाइन बेश नरेंद्र आप ओफलाइन चलू हो रहा इसी महीने में आके आप जानकरी ले लीजेगा यह सवाल मैं पिछले 3-4 सालों से करा रहूं और यह एक सयोग है कि अपनी यह सवाल आपको आज से 2 साल पहले जो मैंस की किताब छपी उसमें भी मिलेगा आज से 3-4 साल पहले जब मैं मैंस फांडेशन पढ़ा रहा था तब भी मिलेगा और यह सयोग है कि वही सवाल ससी जीडी की परिक्षा में सेम विदाउट नंबर चेंज होके यह आपको मिला है और मैं अगर आप अपनी अंक गणित एक एडवांस की किताब एक अंक गणित की किताब है आपने बात निकाल दी इसलिए मैं दिखा देता हूं या तो यह ट्रेन चेप्टर में होगा या फिर यह समयदूरी चेप्टर में होगा थेरा तो 207 या 235 नंबर पेज पे आप इ यह बड़ी सिंपल बात है हम करते क्या है कि एक ट्रेन असी चल रही है 1 95 चल रही है यानी यह ट्रेन हर घंटे 15 किलो मिटर जाधा चल रही है तो 180 किलो मेटर जाधा मतलब क्या है एक घंटे में 15 किलोमेटर तो 180 किलोमेटर चलने का मतलब है 12 घंटे यानि दोनों ट्रेन 12 घंटे चली ओगी तो 80 वाली ट्रेन भी 12 घंटे चली 95 वाली ट्रेन भी 12 घंटे चली तो दोनों 12 घंटे चली तो कितनी दूरी तै करी 8 और 9 17 यानी 175 और यहां 12 का गुणा करिए आंसर 21 सो आएगा क्योंकि मुझे भी रटा हुआ है ठीक है मैं भी 5 साल से इस अवाल पढ़ा रहा हूँ ठीक है ओके चलिए भाई दो ट्रेन है एक सवाई से एक दूसरे को 600 किलोमेटर दूर है एक से से 225 किलोमेटर दूरी पर एक साथ करते हैं बी को यातर करने में 8 गंटे लगे तो एक को कितना लगेगा इस सवाल को छोड़ो यह तो बहुत नॉर्मल सवाल है आप होमवर्क में लेना यह सवाल जरूर मैं आपको करके बताता हूँ अंतिम सवाल है आज का मारा इसको पढ़िए इसकी बहुत बढ़िया ट्रिक है देखो क्या होता है जब दो ट्रेने एक यहां से यहां तक पहुची एक ट्रेन यहां से यहां तक पहुची यहां एक दूसरे को पार करने के बाद यह वाली ट्रेन यहां गई और यह वाली ट्रेन यहां गई इस ट्रेन को यहां से इस मिटिंग पॉइंट से यहां तक जान में चार घंटे 48 मिट लगे और इस ट्रेन को यहां से यहां आने में तीन घंटे 20 मिट लगे तो इसलिए इसका नाम रखा है कि जब दो ट्रेंज मिलती हैं तो इसका एक बहुत बहुत सुंदर तरीका है इस्पीड 1, इस्पीड 2, टाइम 2, टाइम 1 और यह अंडर रूट में बहुत कमाल की ट्रिक है और यह सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत आता है इसलिए आपको मैं बता रहा हूँ ठीक है याद रखना एस्वन एस्टू यह अब कैसे बना बताने का समय फिलाल नहीं है मैंस फाउंडेशन में आपको मैंने यह प्रूफ करके दिखाया है कि कैसे आता है फिलाल आप बस आम खाएं गुठली को छोड़े एस्वन एस्टू एनि चाल उसके समय के विपरित हो अब यहां पर आप क्या करिए इनको पहले भिन्न में बदल लो या मिनट में बदल लो जैसे आपका टाइम वन जो है वो चार घंटे 48 मिनट है तो साट से भाग दे दो है ना तो बारा चोक अरतालिस बारा पंजे साथ पांच टूचार बीस और चार तो यह आ जाएगा ठीक है टाइम वन आपका क्या आएगा चोबिस बटे पांच फिर टाइम टू पर आओ तीन घंटे 20 मिनिट तो बीस तिया साथ तीन तिया नौर एक दस तो यह आ जाएगा आपका दस बटे तीन तो टाइम टू के आजाएगा दस बटे तीन बस इनको रग दो एक ट्रेन की चाल 45 है दूसरे की चाल क्या है एक ट्रेन की चाल क्या है 45 दूसरे की चाल मुझे नहीं पता टाइम वन नीचे आएगा तो टाइम वन नीचे आएगा यानि 24 बटे 5 टाइम टू उपर जाएगा तो यह उपर आएगा 10 बटे 3 ठीक है अब इसको आप सॉल्व करोगे यह 45 हो तो क्या करोगे आप 2 से इसको उड़ा सकते हो 5 बार 2 से उड़ा सकते हो 12 बार 5 और 5 25 25 किसका वर्ग होता है 12 तिया 36 36 किसका वर्ग होता है 5 से कड़ गया 9 बार और 9 इंटू 6 54 तो दूसरी ट्रेन की चाल कितनी है 54 54 हाँ 27 26 तारिक से वो बैच चालू हो रहा है जो आपने ले लिया है 26 से लाइव क्लाजा पर्टेंट करना एक सुबह एक शाम ओके भाई आया मजा 25 का वर्ग बारातिया 36 का वर्ग पांस से कटा नौ बार 9 इंटू 6 54 तो इस ट्रेन की चाल क्या है 54 है तो आज का सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं इसकी पीडिएफ में दो मिनिट के अंदर यहां पे शेयर कर रहा हूं डाउनलोड कर लेना यह जो भी पढ़ाया है और अब हम अगला जो टॉपिक उठाएंगे वो समयकार्य और समयकार्य में ब तो यह सेशन होगा या फिर समयकार्य और अगर कल नहीं हुआ तो यह परसो होगा है ना इसकी परसो होने की संभावना ज्यादा है तो 16 फरवरी को रात 8 बजे ठीक है मैं आपसे एक special मुद्दे पर बात करूंगा कि क्या railway के आने वाली परिक्षाओं की तयारी कैसे की जाए और क्या सब की तयारी एक साथ कर सकते हैं क्योंकि यह बहुत लोगों का confusion है तो इसकी हम बात करेंगे और 26 फरवरी से winners के application पर railway का धमाकेदार बैच चालू हो basic से, zero level से, live classes, बाद में recorded देख लो, previous years के प्रेशन, mock test, notes, materials, सब कुछ इसके अंदर है, सब कुछ मिलेगा आपको है ना, और मेरा एक maths का नया बेच चालू हो रहा है, अगर आप दोनों साथ में join करना चाहते हो तो 999 और सिर्फ maths का करना है तो 499 और यह winners की, teachers की team है, यह हम सारी किताबे हैं, आप अगर maths की, reasoning की, मेरी किताबे चाहिए और सभी, मतलब biology, history, computer, English, reasoning, तो आप इन्हें order कर सकते हैं, हिंदी, medium, English, medium, सभी में उपलबते हैं, अगर आपको course लेना है, तो winners institute app, और अगर आपको किताबे order करनी है, तो winners publication app, इनके माध्यम से आप कर ठीके भाई, तो उमीद करते हैं, आज के सेशन में आपको पुना हर दिन की तर आनंद प्राप्त हुआ होगा, कमेंड करके बताईएगा आज का सेशन कैसा लगा, कल हम मिलते हैं इसके आगे, और नए टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे, फिलाल बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिंद, खुश रहिए, मस्त रहिए, मस्कुराते रहिए, धन्यवाद.